SDF पार्टी ने जो भी इलेक्शन कमीशन पे Sikkim में राष्ट्रपति शासन में चुनाव कराने का मांग किया है, इससे तीन बात स्पष्ट होता है। प्रथम, SDF पार्टी संविधान कानून नहीं मानते हैं, जो स्थापित इलेक्शन कमीशन का नियम है वो नहीं मानते हैं, वो असंवैधानिक काम में विश्वास करते हैं, क्योंकि Sikkim में भी नहीं सारा इंडिया के सारा स्टेट में संविधान के अनुसार और इलेक्शन कमीशन के नियम के अनुसार केयर टेकर गवर्नमेंट के अंडर में इलेक्शन होता है। इससे साबित होता है कि SDF पार्टी भारत के संविधान को नहीं मानते हैं। दूसरा ये साबित होता है कि SDF पार्टी आगे ही चुनाव लड़ने से आगे ही चुनाव हार चुका है और हारे हुए बाजी को वैसे ये उलझाना चाहता है और जनता के ऊपर चुनाव न हो फिर ये चाहते हैं, क्योंकि उन लोगों का इस चुनाव में अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। तीसरा बात, Sikkim डेमोक्रेटिक फ्रंट का जो पहले से आज से एक दो बरस आगे ही Sikkim में अशांति करके, Sikkim का शांति भंग करके, वो लोग जुन अशांति करके Sikkim में राष्ट्रपति शासन लान ले आने का उन लोगों का चाहत था, वो चाहत हकीकत में था। ये प्रमाण करता है कि वो अभी इस शांतमय Sikkim में भी राष्ट्रपति का शासन का मांग कर रहे हैं। Sikkim सरकार और मुख्यमंत्री श्रीमान प्रेम सिंह तामाङ, जो खुद भी गृह मंत्री भी है, के कुशल नेतृत्व और कुशल पदक्षेप में Sikkim में शांति रहा, Sikkim में कोई भी गड़बड़ी नहीं हुआ। SDF पार्टी ने जो अशांति सृजना करना चाहा था वो विफल हुआ, इसीलिए वो लोग अभी पूरा बैकफुट पे गया है।
उन लोगों ने जब मेमोरेंडम में लिखा है कि SDF पार्टी के वर्कर्स के ऊपर रूलिंग एसकेएम ने हमला किया है, इसलिए प्रेसिडेंट रोल होना चाहिए, ऐसा मांग, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
अगर उनके पास इतना प्रमाण है तो वो कोर्ट जा सकते हैं। राष्ट्रपति के शासन भी मांगे, ठीक है, उन लोगों का मैं, मैंने बोला वो हार चुका बाजी को ऐसे ही उलझाना चाहते हैं, पर उसके पास इतना ज़्यादा प्रमाण है तो नाम बताए, आ, कोर्ट जाए, पुलिस थाना में जाए और प्रेस के आगे भी वो उसको प्रमाण को रखे, तब होगा ना बात।